अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel cook with Nusrat Jahan. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए चिकन शाशलिक रेसिपी। इसे आप लोग चिकन कांडी रेसिपी भी कह सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, आप जो चाहे इसे कहिएगा। तो इसे बना के ट्राई करिएगा, ये बहुत ही अमेजिंग snack Recipe है, लाइक इफ़्तार टाइम की रेसिपी है। तो चलिए ये रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे आधा किलो बोनलेस चिकन, उसमें डालेंगे वन टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी टीस्पून हल्दी पाउडर, वन टीस्पून लेंगे हम रेड चिली फ्लेक्स। उसके बाद हम डालेंगे one teaspoon black pepper powder, half teaspoon garam masala powder और हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स डाल लें। फिर उसके बाद हम डालेंगे इसमें टू टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। उसके बाद सॉल्ट डालेंगे, आप अपने हिसाब से डालिएगा। यहाँ मैंने वन टेबलस्पून सॉल्ट डाला है, आप अपने जायके के हिसाब से डालिए ज़रूर। और उसके बाद मैं यहाँ पर डालूँगी दो टेबलस्पून दही। आप एकदम दही का थोड़ा पानी निकाल लीजिएगा, उसके बाद इसे हंक योगर्ट एकदम लिएगा। और उसके बाद मैं यहाँ पर डाली हूँ एक अंडा। जैसे मेरे पास आधा किलो चिकन था तो मैंने एक अंडा लिया था, तो आप उस हिसाब से क्वांटिटी अगर बढ़ाएंगे तो अंडा भी उस हिसाब से एक्स्ट्रा करिएगा ऐड। उसके बाद हम थोड़ी बाइंडिंग के लिए यहाँ पर यूज़ करेंगे कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर यहाँ पर मैंने तीन टेबलस्पून लिया है। उसके बाद जब आप कॉर्नफ्लावर डाल लें तो इसे अच्छे तरीके से एक मिक्स कर दीजिएगा। तो यहाँ मैंने रेड फूड कलर यूज़ किया है, आप अगर चाहें तो ग्रीन कलर भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद सारे इंग्रेडिएंट्स को आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। फूड कलर डालना ऑप्शनल होता है, वो आप अगर डालना चाहें किसी रेसिपी में तो डालिए। अगर आप नहीं पसंद करते हैं फूड कलर का जायका तो वैसे इतना कुछ टेस्ट नहीं होता है उसका, बट फिर भी आप अगर नहीं पसंद करते हैं तो इसे ना डालें, ये स्टेप को आप स्किप कर दीजिएगा। उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर वन टीस्पून सोया सॉस और फिर इसे अच्छी तरीके से एक और बार मिक्स दे देंगे। और इस रेसिपी को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें राई का तेल डालेंगे।
तो यहाँ पर मैंने एक टेबलस्पून राई का तेल लिया है, उसे डालकर अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसे आप सेट कर दीजिए आधे घंटे के लिए साइड और तब तक के यहाँ पर हम वेजीज़ अपनी रेडी कर लेंगे। तो यहाँ मैंने लिया है ग्रीन कैप्सिकम और टमाटर और प्याज। आप इसे स्क्वायर शेप में कट कर लीजिए। आप यहाँ पर कैप्सिकम जो अलग येलो, ग्रीन कलर या रेड कलर के होते हैं वो भी ले सकते हैं। आपकी मर्ज़ी है, आप जो चाहें वेजिटेबल्स इसमें यूज़ कर लीजिए। उसके बाद आप शाशलिक स्टिक को पानी में कुछ देर दस मिनट या पाँच मिनट भिगा के छोड़ दें और फिर इसमें सारी चीज़ें असेंबल कर लें। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले शिमला मिर्च लगाया है, फिर टमाटर लगाया है, उसके बाद प्याज लगाया है। ये सारे वेजेस लगाने के बाद हम एक चिकन का पीस डालेंगे इसमें। तो आप चाहें तो आप कोई भी वेजिटेबल्स आगे पीछे कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। आपको जैसा ज़्यादा वेजीज़ ऐड करना हो इसमें, कम वेजीज़ ऐड करना हो या चिकन ज़्यादा रखनी हो तो आप उस तरीके का इसमें ऐड ऐड और लेस कर सकते हैं। कोई भी चीज़ ज़रूरी नहीं है कि इसी तरीके से आप उसे ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने तीन लाइन लगाई थी वेजीज़ की और तीन लाइन लगाई थी चिकन की। तो एक कांडी में अच्छा लगता है, तीन पीस एटलीस्ट चिकन के आए तो हमारे लिए। और इसे आप जब इसमें लगा, कांडी में आप जब चिकन लगाएँ तो इस बात का ख्याल रखें कि सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा करीब करीब ना लगाएँ, वरना जब हम इसे फ्राई करेंगे तो जो इसके बीच में, बीच का पार्ट होगा तो वहाँ पर से अच्छे तरीके से फ्राई नहीं हो पाएगा तो वो पार्ट कच्चा रह जाएगा। तो आप इस बात का ध्यान रखिएगा काफ़ी कि थोड़ा थोड़ा सा आप स्पेस छोड़ दें चिकन और वेजीज़ के बीच में, एकदम माइनर सा, हल्का सा, ज़्यादा ज़्यादा भी ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक शाशलिक बना के तैयार कर ली है, कितनी खूबसूरत एकदम कलरफुल शाशलिक नज़र आ रही है। उसके बाद यहाँ पर मैं आपको एक और बना के दिखाऊंगी। तो इसी तरीके की आपको स्टेप फॉलो करना है। पहले सारे वेजीज़ लगा लीजिए आपकी मर्ज़ी के, उसके बाद चिकन लगा लीजिए, फिर वेजीज़, फिर उसके बाद चिकन लगा लीजिए, फिर वेजीज़ की लाइन लगाइए एंड चिकन लगा के लास्ट में एक कैप्सिकम लगा के तैयार कर दिया है। तो देखिए यहाँ पर हाफ़ के जी में मैंने आठ शाशलिक बना लिया था। आप उसी तरीके का करिएगा। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर ग्रिल पैन लिया था, तो मैंने यहाँ पर तो ऑयल अप्लाई किया था, ब्रश कर दिया था ग्रिल पैन पे। आप अगर चाहें तो आप इसे बटर में भी फ्राई कर सकते हैं या तो ऑयल में ही फ्राई करिए।
तो ऑयल ग्रीस करने के बाद उसे थोड़ी देर पाँच मिनट गर्म होने दीजिएगा पैन को और उसके बाद आप इस पर शाशलिक स्टिक को रख दीजिएगा और फिर थोड़ी थोड़ी देर में इसे टर्न करते रहिएगा। एक ही बार में मत छोड़ दिएगा वरना कलर एकदम डार्क आ जाएगा और फिर हर जगह से सही से पकी हुई भी नहीं नज़र आएगी। तो टेस्ट में भी अच्छा नहीं लगेगा खाने में आपको। तो थोड़ी थोड़ी देर से आप इसे हर जगह से टर्न करते रहिएगा। ग्रिल का काफ़ी अच्छा मार्क आता है इस पर तो बहुत ही ज़्यादा हमारी शाशलिक खूबसूरत नज़र आती है। तो देखिए थोड़ी थोड़ी देर में यहाँ पर मैं शाशलिक स्टिक को टर्न कर रही हूँ। तो आप भी इसी तरीके का बनाइएगा। आपको पाँच से सात मिनट लग सकते हैं इसे पूरा फ्राई करने के लिए। यहाँ पर मैंने इसे शैलो फ्राई किया था। अगर आप चाहें तो शाशलिक स्टिक को डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट उसमें बहुत ज़्यादा ऑयल कंज्यूम होता है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर थोड़े ही ऑयल में इसे शैलो फ्राई कर लिया था। तो एक बैच तैयार हो चुका है। अब हम अपना सेकंड बैच भी उसी तरीके से तैयार कर लेंगे। थोड़ी थोड़ी देर में पलटते रहेंगे और उसके बाद इसे हटा लेंगे गैस पे से। तो आपकी कोई वेजीज़ निकल भी सकती हैं आप जिसे ऊपर नीचे अगर लगाते हैं तो आप वो बाद में भी उसे ऐड कर सकते हैं। तो जब ये फ्राई हो जाए आप इसे निकाल लीजिए और एक प्लेट पे डिश आउट कर लीजिए। तो देखिए क्या खूबसूरत नज़र आ रही है हमारी शाशलिक स्टिक चिकन की, एकदम मस्त कलरफुल ग्रीन रेड वाइट सारे कलर्स नज़र आ रहे हैं हमारे शाशलिक के। तो आप इसी तरीके से वेजीज़ यूज़ करिएगा कि जो कलर थोड़े वाइब्रेंट हो, हमारी शाशलिक स्टिक को और ज़्यादा खूबसूरत बनाए। आप अगर मेहमानों के सामने रखें तो मेहमानों को भी देखने में आपकी रेसिपी, आपकी डिश बहुत ही ज़्यादा पसंद आए। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। जैसे हमारी सारी रेसिपी को आप बहुत प्यार देते हैं, इस रेसिपी को भी आप प्यार दिएगा, आगे बढ़ाइएगा। तो मिलती हूँ अगली रेसिपी के साथ। तब तक कि इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।